माँ, मुझे विदेश जाने के लिए वीज़ा और टिकट मिल गया है। अब मैं विदेश जा रहा हूँ।
ठीक है बेटा, तेरे पिताजी के गुजर जाने के बाद मेहनत मजदूरी करके मैं तुम्हें पढ़ाई लिखाई हूँ और मैं अपने गहने बेचकर तुझे विदेश जाने के लिए पैसा इकट्ठा की हूँ। तुम वहाँ जाकर मन लगाकर अपना काम करना और मुझे फोन करते रहना।
ठीक है माँ, मैं जा रहा हूँ।
यह कहकर बेटा विदेश चला जाता है और माँ बेटे को देखती रह जाती है। विदेश जाने के बाद बेटे ने कभी भी माँ से बातें नहीं करता था। कुछ साल बीत जाने के बाद एक दिन बेटे का फोन आता है।
हेलो माँ, मैं आलोक बोल रहा हूँ। तुम कैसी हो माँ?
मैं मैं ठीक हूँ बेटे, ये बताओ तुम कैसे हो? इतने साल से तुम फोन क्यों नहीं कर रहे थे?
माँ, मुझे अच्छी कंपनी में काम मिल गया है। मैं काम करने में व्यस्त था, इसलिए मैं फ़ोन नहीं कर रहा था। और माँ, मैं कल घर आ रहा हूँ।
बेटे के घर आने के खबर सुनकर माँ बहुत खुश हो जाती है, क्योंकि आलोक पूरे तीन साल पर घर आ रहा था। दूसरे दिन आलोक घर आता है और आते ही माँ से कहता है,
माँ, मैं विदेश में मकान खरीद लिया हूँ। हम दोनों वहीं रहेंगे और कल शाम को फ्लाइट से जाना भी है।
पर बेटा इस घर द्वार को कौन देखेंगे?
माँ, मैं घर को बेच देता हूँ। अब ये घर क्या होगा? इससे बहुत बड़ा घर मैंने वहाँ पर खरीद लिया हूँ।
ठीक है बेटा, तुम्हारी मर्जी।
आलोक ने सस्ते ही दाम पर एक व्यक्ति को घर बेच देता है और अपनी माँ को लेकर घर से बाहर आता है तो माँ घर के चारों तरफ देखने लगती है और सोचने लगती है कि मैं जहाँ रहती थी उसे आज छोड़कर जा रही हूँ। माँ को लेकर बेटा एयरपोर्ट पर जाता है और अपनी माँ को एयरपोर्ट के गेट पर बैठाकर कहता है,
माँ, तुम यहीं बैठो, मैं अंदर जाकर टिकट लेकर आता हूँ।
ठीक है बेटा, परंतु जल्दी आना।
आलोक एयरपोर्ट के अंदर चला जाता है। इधर माँ अपने बेटे के टिकट लेकर आने का इंतजार कर रही थी। इंतजार करते करते शाम हो गया। तब एक व्यक्ति पूछता है, मैं आपको देख रहा हूँ, आप सुबह से ही बैठी हैं, आपको कहाँ जाना है?
मुझे विदेश जाना है, मेरा बेटा सुबह से ही टिकट के लिए अंदर गया है।
यह सुनकर वह आदमी एयरपोर्ट के अंदर जाता है और कुछ समय बाद बाहर आकर कहता है, देखिए मैं अंदर जाकर आपके बेटे को पता किया हूँ, वह तो बारह बजे के फ्लाइट से ही विदेश चला गया है और आप अपने बेटे के इंतज़ार में शाम तक बैठी हो। यह सुनकर माँ रोने लगती है और वह आदमी माँ के उनके घर पर पहुँचा देता है। लेकिन उनका घर तो बिक गया था, लेकिन जो घर खरीदा था उसका मालिक बहुत दयालु था। वह उस माँ को रहने के लिए एक कमरा दे देता है। ऐसे ही कुछ दिन बीत जाने के बाद वह घर का मालिक कहता है, आप कितने दिन तक यहाँ रहकर बिताओगी? आप अपने रिश्तेदारों के यहाँ चल क्यों नहीं जाती? यह बातें सुनकर माँ बोलती है,
अगर मैं यहाँ से चली जाऊंगी तो मेरा बेटा यहाँ आएगा तो उसे खाना कौन बनाएगा? जब तक मेरा बेटा नहीं आएगा तब तक मैं यहीं रहूंगी।
बेटा माँ से झूठ बोलकर और घर बेचकर विदेश भाग गया, लेकिन फिर भी माँ अपने बेटे के आने का इंतजार कर रही है। माँ तो माँ ही होती है।